जामतारा के भाजपाईू ने आज जामतारा में धर्ना दिया। धर्ने में सभी मौन धारण किये हुए थे। और नाम भी रखा था कॉंग्रेस सद्बुधी मौन धर्ना। कॉंग्रेस सद्बुधी मौन धर्ना कारिक्रम का नीतरत्व जिला अध्यज सोमनाथ सिंग कर रहे वहीं धरना कारिक्रम में मोहन शर्मा, सुमित शर्ण, अंजनी कुमार सहित, अन्य भाजपाई मौजूर थे। इस अफसर पर जिला अधिया सोमनाथ सिंग ने कहा कि पंजाब में पी-एम के सुरक्षा में चूक नहीं बलकि एक साज़िश के तहट ये काम किया गया जिसको ल ऐसी हरकत करने पर जुट चुके हैं, जो भाजपा किसी भी कीमत पर बरदाश नहीं करेगी। जामतारा से गौतम मंडल की रिपूर्ट। काफिला को रोखने का परियास किया गया और एक सोचिस समझी साजिस के तहट घटना को अंजाम देने का परियास किया गया है। उसके बिरोध में भारतिये जनता पार्टी के द्वारा कल जो है हम लोगों ने मसाल जुलुस निकाला, मोधी जी का लंबी आयू के लिए हम लोग कल महिला मुर्चा के द्वारा महमिर्तुंजे जब किया गिया। और भागवान सिरी राम चंद्र जी कॉंग्रेस पार्टी को सद्वुद्धी दे उनके लोगों का मानसिक्ता में बदला हुआ है। और भारतिय जनता पार्टी और परधान मंत्री जी का लोकरती रता से इन लोग जले नहीं। उसके लिए मातमा गांदी जिनके नाम पर इन लोगों ने 70 साल तक राजनिती किया है, देश को बाटने का लोगों का बाटने का काम किया है। ताज हम लोग मातमा गांदी जी के प्रतिमा के सामने मौन धारन किये हुए है